अस्सलाम वालेकुम। अॼु मां तव्हां सां शेयर कयां थी त air dry clay कीअं ठाहिजे। Air dry clay जो कि ऐसी ऐसी क्ले जो हवा में खुश्क हो जाए वो कैसे बनाते हैं। तो तीन ingredients हैं सिर्फ जो हम इसमें यूज़ करेंगे। टे शयूं आहिनि, टे ingredients आहिनि जेके असां हिन हिन में इस्तेमालु कंदासीं। न हिनखे पचाइणो आहे, न हिन में कोई ॿियो असांखे ख़फ़ो करिणो आहे। सिंपल क्ले आहे ऐं इनखे असां ठाहींदासीं। सभिनी खां पहिरियों मूं खयो आहे half cup corn flour. Half cup मैंने corn flour लिया है और इसको हम गूंधेंगे white glue से। White glue ये आमतौर पे बाज़ार में दस्तयाब है। रेशो इसका जो है वो ये है कि जितना आप corn flour लेंगे उसका हाफ आप ग्लू लेंगे, ठीक है। जेकॾहिं तव्हां जीअं मूं खयो आहे अधु कप corn flour, त तव्हां उन सां गॾु विझंदासीं क्वार्टर कप ग्लू, ठीक है। इस फ्लोर को ग्लू के साथ गूंदना है। अगर आधा कप मैंने लिया है corn flour तो मैं इसमें डालूंगी क्वार्टर कप ग्लू। फिर इसको हम करेंगे मिक्स। तो ये सबसे पहले मैं इसमें ग्लू डाल लेती हूँ, क्योंकि मेरा अंदाज़ा जो है मुझे उस पर भरोसा है। तो ये तकरीबन क्वार्टर कप ग्लू मैंने इसमें वाइट डाल दी है। सबसे पहले तो हम ट्राई करेंगे इसको इसी चम्मच के साथ गूंदने की कोशिश करेंगे, मिक्स करेंगे, ठीक है। हिन में पानी बिल्कुल ना पवंदो, पानी किसी सूरत नहीं डालना। और अगर ज़रूरत महसूस हो तो फिर हम थोड़ा सा कोई आधा चम्मच के करीब हम इसमें फिर से ग्लू डाल सकते हैं। जेकॾहिं असांखे लॻे त असांखे हिन में अञा कुझु मिक्स करणु घुरिजे ऐं थोरो असांखे लॻे थो ज़रूरत आहे हिन में लिक्विड जी, त उहो बि असां हिन में ग्लू विझंदासीं, ठीकु आहे। सो असां हिनखे पहिरियों त चङी तरह कोशिशि कंदासीं, ॻोहींदासीं, ग्लू घणी नाहे विझणी ऐं अटो जेको ठहंदो हिन मां जेको क्ले ठहंदी उहा बिल्कुलु ई थोरी सख़्त हुजणु खपे। सख्त सी एक क्ले हम इसके साथ बनाएंगे, तो इसलिए हम एकदम से इसमें ज़्यादा ग्लू नहीं डालेंगे। अगर ये पतला हो गया तो फिर उसमें हमें कॉर्नफ्लोर डालना पड़ेगा, क्वांटिटी बढ़ती जाएगी, ठीक है। सो ईअं पोइ थींदो रहंदो। त अगरि ग्लू घणी आहे त हाणे कॉर्नफ्लोर विझो, वरी अगरि कॉर्नफ्लोर घणो आहे त वरी ग्लू विझो, क्वांटिटी इलाही वधी वेंदी। ये ग्लू जो है, ये क्ले जो है, ये या डो जो भी हम बनाएंगे, ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का है जो कि जल्दी ड्राई भी हो जाता है कुछ घंटों में, अगर उसको हवा में रखें, पंखे के नीचे रखें। और इसको हम यूज़ कर सकते हैं मुख्तलिफ़ चीज़ों को सजाने के लिए, जैसे बॉटल्स पे हम अगर इससे फूल पत्ते बनाएं, फ्रेम्स पे बनाएं, बॉक्सेस हैं, कुछ भी हम इससे बना सकते हैं। तो आज जब ये डो मैं बना रही हूँ तो यकीनन मैं इसके साथ कुछ ना कुछ आपको बनाना भी सिखाऊंगी। इस वीडियो में अगर नहीं भी सिखा सकी तो कंटिन्यू करेंगे हम इसको।
ठीकु आहे। सो माँ ही तव्हांखे जॾहिं ही क्ले ही डो सेखारियाँ थी त ज़रूरु असां अॻिते हिनखे कंटिन्यू कंदासीं त जीअं माँ तव्हांखे हिन सां मुख़्तलिफ़ शयूं ठाहिण सेखारे सघां। तो इसको अभी हम इतना मिक्स करेंगे कि ग्लू जो है वो इसमें बिल्कुल ही ठीक से शामिल हो जाए। ॾिसो हिनखे माँ जेतिरो पॉसिबल हुयो माँ हिनखे मिक्स कयो आहे ऐं हाणे असां हिनखे हथ सां मिलाईंदासीं। अब सबसे पहले तो हमने चम्मच से इसको मिक्स कर लिया, अब हम इसको हाथ से मिलाएंगे। तो पहले तो चम्मच से जो ग्लू है, जो हमारा आटा लगा हुआ है, वो हम उतार देंगे, अच्छी तरह साफ कर लेंगे। ठीक है। हाणे असां हिन में थर्ड इंग्रेडिएंट जेको विझंदासीं, तीसरी जो चीज़ मैंने कहा था वो है तेल, कोई भी ऑयल। ये मैं कुकिंग ऑयल ले रही हूँ किचन में से, दो टीस्पून भरे हुए, ठीक है, ये भी इसमें डालेंगे और अब हम इसको हाथ से गूंदेंगे, अच्छी तरह मिक्स करेंगे और तब तक गूंदते रहेंगे जब तक इसकी शक्ल जो है गूंधे हुए आटे की तरह हो जाए। इसको बिल्कुल एक गूंधा हुआ आटा बनाना है। ॻोहियल अटो जीअं थींदो आहे, डो जी शक्ल हिनखे ॾींदासीं। अगरि हिन में ज़रूरत पवंदी त माँ थोरी इन में ग्लू ऐड कंदमि। ऐं ॿियो माँ तव्हांखे इहो ज़रूरु चवंदमि त जॾहिं बि ग्लू ऐं कॉर्नफ्लोर खणो, प्लीज़ उनखे मापे खणो। नाप कर आप क्वांटिटी लेंगे, जितना आप कॉर्नफ्लोर लेंगे उससे आधा आप ग्लू लेंगे। इसको नाप लें किसी कप में, चम्मच में, जिस तरह से भी, तो उसमें फिर कोई फ़र्क इसको नहीं पड़ेगा कि कम ज़्यादा नहीं होगा। ये देखें, इसको बिल्कुल स्मूथ कर लेना है, ठीक है, जीअं असां अटो ॻोहींदा आहियूं। अच्छा, हिकिड़ी ॻाल्हि त माँ हे इलाही सारो ठाहियो आहे, मैंने ये ज़्यादा बनाया है, आप जब तजुर्बा करें तो कम बनाएं, ठीकु आहे। ॿ टेबल स्पून जीअं तव्हां खणो ही कॉर्नफ्लोर ऐं हिकु टेबल स्पून खणो ग्लू ऐं उन में थोरो कुझु ड्रॉप्स ऑयल जा विझो, ठीक है। ज़रूरी नहीं आप फर्स्ट टाइम में इतना सारा बना लें, तो आप थोड़ा सा बनाएं, दो टेबल स्पून आप जैसे ग्लू ले लें, सॉरी कॉर्नफ्लोर ले लें, एक टेबल स्पून ग्लू ले लें, कुछ ड्रॉप्स उसमें आप ऑयल के डालें, कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसमें यही कुकिंग ऑयल डाला है क्योंकि मैं इस वक्त किचन में खड़ी हूँ। और अब इसको थोड़ी देर के लिए मैं ढक कर छोड़ दूँगी और कुछ देर के बाद इसको दोबारा मैं गूंद लूँगी। वैसे ये सेट हो चुका है, लेकिन जिस तरह हम रोटी पकाने के लिए आटे को हम छोड़ देते हैं कुछ टाइम के लिए, तो इसको भी मैं थोड़े टाइम के लिए छोड़ दूंगी और उसके बाद मैं दोबारा इसको गूंद लूँगी। वैसे ये अभी ये स्मूथ हो चुकी है, लेकिन अभी और होगी। ये देखिए, ये ज़बरदस्त क्ले ही है ऐं हिन सां ॾाढा सुठा सुठा क्राफ्ट तव्हां क्रिएट करे सघो था। ऐं माँ तव्हांखे ॾेखारियाँ बि हिकु दफ़ो, माँ जेको कुझु मुंहिंजे साम्हूं आहे, माँ ठाहे चुकी आहियाँ पहिरियों, मेरा तजुर्बा है, मैं आपको दिखाती हूँ।
ये ॾिसो, ये देखिए, ये बिरयानी की एक हांडी थी, उस पर मैंने ये फूल पत्ते बनाए हैं। ये कुछ तो मैंने पेंट किए हुए हैं, ठीक है, ये पेंटिंग है और ये जो है मैंने ऊपर क्ले से बना के लगाए, फूल क्ले से बने हुए हैं। हे इन ई क्ले मां ठहियल आहिनि जेका मां हींअर तव्हां सां शेयर थी कयां, ठीकु आहे। ऐं हिनखे कोई मां सम्झां थी ॿ अढाई साल थी विया आहिनि त इहो कंटिन्यू हिन ते लॻल आहे। ये इतनी जल्दी ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है क्योंकि इसमें ग्लू है ना, तो उस उसी वजह से ये मजबूत रहता है। अच्छा, वाइट ये इससे क्ले से बना के मैंने एक्रेलिक पेंट से इनको पेंट किया था। ये एक्रेलिक पेंट आहे, उन सां मां पेंट कयो ऐं पोइ उन मथां वार्निश हणी छॾिबी आहे त जीअं इहो ख़राबु न थिए। सो हिन अटे खे मां कुझु देरि छॾियो आहे। इसको जब आप दोबारा गूंधेंगे तो हाथ को पानी नहीं लगाएंगे बल्कि थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे। तो ये थोड़ा सा ऑयल मैंने लगा दिया है, इसको गूंद लेते हैं फिर से और फिर हम इसको स्टोर करेंगे किसी एयर टाइट जार में, किसी भी एयर टाइट डब्बे में, ताकि ये जो है वो ख़राब ना हो, सूखे नहीं, क्योंकि ये air dry clay है तो ज़रा सा इसको खुला छोड़ देंगे तो ये ख़राब हो जाएगा। इससे मैं एक अभी प्रोजेक्ट शुरू करने वाली हूँ, उसकी वीडियो भी इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये मेरा ज़बरदस्त किस्म का clay, home made air dry clay, ठीक है। ॾिसजो तव्हां हाणे, ही ॾिसो, ज़बरदस्त शइ आहे हीअ, तव्हां हिन सां कंहिं बि शइ खे डेकोरेट करे सघो था। सो मां हाणे पंहिंजो खणी अचां एयर टाइट कंटेनर या को शॉपर। फ़िलहाल तो मैं ये शॉपर ही ले आई हूँ, छोटी सी थैली जिसमें दूध या दही वगैरह आता है, उसी साइज़ की है ये। और इसको मैंने अंदर से ऑयलिंग कर दी थोड़ी सी। और अब ये डो जो है हमारा, जो क्ले हमने बनाई है, इसको अच्छी तरह से हम इसमें रख देंगे। आप दो या तीन दिन तो इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। फ्रिज में रख दें, एयर टाइट इसको बंद कर दें। इसको मैं रबड़ बैंड लगा दूंगी और जो बचा खुचा है इसमें वो भी मैं निकाल रही हूँ, क्योंकि इसका एक एक ज़र्रा मेरे लिए बहुत कीमती है, ठीक है। तो इंशाअल्लाह असां हिन सां जेको ज़बरदस्त क़िस्म जूं शयूं ठाहींदासीं, ज़बरदस्त क़िस्मनि जा क्राफ्ट असां क्रिएट कंदासीं। सो हीउ आहे मुंहिंजो home made air dry clay. सो तव्हां ॿुधाइजो तव्हांखे कीअं लॻो। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो और ये काम भी मैंने आपके साथ शेयर किया है, अगर आपको पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये डो बन गया है तो इससे अभी कुछ और भी चीज़ें इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर करूँगी। हमेशा चवंदी आहियां प्यार सां कमु कयो, पंहिंजी ॿोलीअ सां प्यार कयो, पंहिंजे टाइम जो सही इस्तेमालु कयो। इंशाल्लाह वरी असां कंहिं ॿी कम जी वीडियो सां मिलंदासीं, तेसि ताईं अलाह वाही।